Hi friends, welcome again on CA Nitin Gupta classes. वल्ले तो हम कर रहे थे Mergers And Acquisitions, आज हम करेंगे क्वेश्चंस। थ्योरी आप सीख चुके हो, सारे लॉजिक सीख चुके हो, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं थ्योरी में टाइम वैल्यू ऑफ मनी है, क्योंकि टाइम वैल्यू ऑफ मनी के कॉन्सेप्ट पे ही ये पूरा का पूरा चैप्टर बेस्ड है। वल्ले तो देखते हैं Mergers And Acquisitions. और हाँ, एक छोटी सी चीज, ये कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। मेरे को सर्वाइकल था, था बहुत लार्ज स्केल पे, मतलब मेरा ये हाथ भी डेड हो गया था, मुझे बहुत पेन होता था, मेरी कमर अकड़ी रहती थी, दोनों शोल्डर खराब हो गए थे, सब कुछ मतलब बहुत ज्यादा हाई लेवल पे था। फिर मैंने योगा किया, अब मैं योगा करता हूँ 1.5 आवर्स डेली, जिससे कि मेरे हाथ वापस आए हैं, अदरवाइज ये हाथ उठने बंद हो गए थे। तो क्योंकि वो सर्वाइकल बढ़ ना जाए, दोबारा मेरे को परेशान ना करने लगे, that's why I am using this, कि भैया इसको यूज करके I am using, I am teaching. तो जब मैं टीच करता हूं तो मैं इसको यूज कर लेता हूं ताकि मेरे को वो सर्वाइकल पेन दोबारा ना हो। वाले बाकी कोई दिक्कत नहीं है, योगा करते हैं, फिट रहते हैं। योगा ने मेरी बॉडी मेरे को वापस दी है, ध्यान रखना योगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। चलो जी, now the most important thing is mergers and acquisitions questions. Hope so आप सारी थ्योरी देख चुके हो, वल्ले काफी नोट्स बना चुके हो। देखते हैं क्वेश्चंस बहुत सिंपल है, कैपिटल बस्टिंग टाइप होते हैं और कुछ भी नहीं होता। देखते हैं तो mergers and acquisitions first question हमारे पास होगा। तो ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है, दैट्स फर्स्ट क्वेश्चन इज, ये दो बार पेपर में आया हुआ है, एक बार 2009 में और एक बार 2013 में। तो 2009 क्या कह रहा है, 2013 क्या कह रहा है, देखते हैं। तो एबीसी कंपनी है, आप अपने आप को एबीसी कंपनी मान लो। एबीसी कंपनी है जो एक्सवाईजेड कंपनी को टेक ओवर करना चाहती है। सबसे पहले थोड़ा सा क्वेश्चन ड्राफ्ट करेंगे, फिर सॉल्यूशन ड्राफ्ट करेंगे, है ना, क्योंकि बार-बार आपको बुक देखना जरा सही नहीं समझता मैं, तो मैं क्वेश्चन यहाँ पे लिखूंगा एक बार, है ना, शॉर्ट फॉर्म में, वेल मजा आ जाएगा, ताकि एक तो आपको बुक की जरूरत ना हो कि बुक कैरी करने की जरूरत नहीं है एक तो आपको, दूसरी चीज बार बार नीचे ऊपर नीचे ऊपर देखने की जरूरत नहीं है। मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, आप सुनो, बड़े प्यार से सुनो, बस कंसंट्रेशन पावर से एकदम। तो एबीसी एक कंपनी है, wants to acquire, wants to acquire XYZ limited, ठीक है। अब एक्सवाईजेड से रिलेटेड आपको क्या गिवन है, एक तो एक्सवाईजेड ने 1.5 करोड़ शेयर्स इशू कर रखे हैं 400 पर शेयर के हिसाब से, तो मार्केट प्राइस है उसका 400 पर शेयर। इसका मतलब अगर आप एक्सवाईजेड कंपनी को टेक ओवर करना चाहते हो तो एक शेयर के 400 रुपए तो देने पड़ेंगे, क्योंकि मार्केट में 400 रुपए का तो शेयर चल ही रहा है यार। अगर 400 रुपए का शेयर चल रहा है तो मेरी जान उससे कम अगर आप ऑफर करोगे तो शेयर होल्डर आपको शेयर क्यों बेचेगा, मार्केट में ना बेचे, तो 400 रुपए तो मिनिमम प्राइस हो गया ना, मिनिमम प्राइस, ठीक है।
उसके बाद ऑब्वियस सी बात है, जब भी आप किसी चीज़ की वैल्यूएशन करते हो तो आप ये देखते हो कि उससे कितना कैश इनफ्लो आने वाला है, और जितना वो कैश इनफ्लो आएगा उसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल दो, वो आपकी वैल्यूएशन होती है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी में मैं आपको सब कुछ सिखा चुका हूं। तो कैश इनफ्लोज, तो कैश फ्लोज अगर मैं देखूं तो ईयर वन है, ईयर टू है, ईयर थ्री है। ईयर वन में आपके पास आ रहे हैं ढाई सौ करोड़, ईयर टू में आपके पास आ रहे हैं तीन सौ करोड़ और ईयर थ्री में आपके पास आ रहे हैं चार सौ करोड़। वाले तो ये है। और ए बी सी जो कंपनी टेक ओवर करेगी उसको चाहिए कितनी प्रेजेंट वैल्यू चाहिए, कितना रेट ऑफ रिटर्न चाहिए, ट्वेल्व परसेंट रेट ऑफ रिटर्न चाहिए भैया। तो ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से आप इनकी प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट करोगे। तो ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर देखोगे आप और इनकी प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट कर दोगे। That is discounted cash flow technique. Well है। अब बारह परसेंट के हिसाब से या तो आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर खुद निकालोगे या क्वेश्चन में गिवन होगा। जनरली क्वेश्चन में गिवन होता है, और अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है आप निकाल रहे हो तो मैं आपको पहले बताया था टाइम वैल्यू ऑफ मनी में कि डेसिमल के बाद फोर डेसिमल प्लेस तक है ना, तो चार डेसिमल के बाद फोर डिजिट तक आप काउंट करते हो वेल। और जो पेपर में अगर क्वेश्चन में कुछ गिवन है तो, तो जो क्वेश्चन में गिवन है वही यूज करोगे आप, अपनी अकल बिल्कुल नहीं लगाओगे, क्योंकि एग्जाम में मार्क्स दो बच्चों के बिल्कुल नहीं आते, एक जो बहुत ज्यादा अकल लगाते हैं, एक जो बहुत कम अकल लगाते हैं, जो बिल्कुल भी नहीं लगाते हैं ना, एफडी करा के बैठे हुए हैं। तो ऐसा नहीं करना है, ना बहुत ज्यादा ना बहुत कम, ठीक है जी। तो परफेक्शन के हिसाब से चलना है, ठीक है जी। तो ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से अगर मैं देखूं आगे फटाफट से कहानी, तो इसमें मेरे को प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर गिवन है। तो ट्वेल्व परसेंट में पॉइंट एट नाइन थ्री गिवन है एक तो ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री, तो zero point eight nine three given है, देन पॉइंट सेवन नाइन सेवन गिवन है, देन पॉइंट सेवन वन टू गिवन है, सॉरी जीरो पॉइंट सेवन वन टू, ठीक है जी, ठीक है। अब आपको इस बिजनेस की वैल्यूएशन करनी है, ठीक है। देखो एक मिनिमम तो आपको पता है, और डिस्काउंटेड कैश फ्लो से आएगा मैक्सिमम, कि आप मैक्सिमम इतने रुपए दे सकते हो, क्योंकि जितना आप अर्न करोगे उतने रुपए के तो आप पेमेंट कर सकते हो। वैल्यू तो अगर मैं आ जाऊं सॉल्यूशन पे, तो एक मिनिमम प्राइस की हम बात करते हैं और एक हम मैक्सिमम प्राइस की बात करते हैं। तो हमारे पास आएगी एक रेंज मिनिमम से मैक्सिमम तक। मिनिमम हमको पता है ऑलरेडी 400 पर शेयर, जो कि उसका मार्केट प्राइस है, that is market capitalisation based, और ये है डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक। तो डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक, तो डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक देखते हैं भैया, डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक क्या कह रही है। तो सबसे पहले statement showing Calculation of value per share कह लो या बिजनेस वैल्यूएशन कह लो according to discounted cash flow technique. ठीक है, तो year cash flow, year 1, year 2, year 3, cash flow 250 crore, 300 crore, 400 crore. Present value factor at the rate 12%, 0.893, 0.797, 0.712. Well, now product. तो इसको अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो कितना आ रहा है भैया, 250 इंटू में 0.893, now that's 223.25 memory plus, then 300 into में 0.797, now that's 239.10. Figures are in crores, ध्यान रखना। मेमोरी प्लस 400 into में 0.712, now that's 284.80. तो मेमोरी प्लस MRC 747.15 crores. तो इतने रुपए मैं देने को तैयार हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक के अकॉर्डिंग इस बिजनेस के लिए। अब देखते हैं वैल्यूएशन क्या कहती है। तो एक बात ध्यान रखना, इसके 1.5 करोड़ शेयर्स इशू कर रखे हैं इस कंपनी ने, ठीक है। अब मेरे पास एक है मैक्सिमम वैल्यू, तो बिजनेस वैल्यू और पर शेयर वैल्यू। तो discounted cash flow technique, maximum business में डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक के अकॉर्डिंग बिजनेस के लिए मैं पे करने को तैयार हूँ four seven forty seven, seven hundred forty seven point one five crores. अब पर शेयर वैल्यू, तो पर शेयर वैल्यू कैसे आएगी, seven forty seven point one five divided by one point five crore. तो इतने शेयर्स हैं तो डिवाइडेड बाय 1.5, तो पर शेयर 498 आ रहा है, 498.10 वाला। और एक होता है मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू मार्केट प्राइस के हिसाब से 400 पर शेयर है। अब 1.5 करोड़ शेयर्स हैं और 1.5 करोड़ शेयर्स की 400 रुपए के हिसाब से अगर आप वैल्यू निकालोगे तो 600 करोड़ आ जाएगी।
तो ये आपके पास मिनिमम वैल्यू आ गई, तू बंद हो जा भाई, और ये आपके पास मैक्सिमम वैल्यू आ गई, सिंपल। तो आपको मिनिमम से मिनिमम चार सौ रुपए देने पड़ेंगे और मैक्सिमम से मैक्सिमम आप जो पे कर सकते हो दैट इज 498.10, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, जितना कमाओगे उससे ज्यादा थोड़ी ना पे कर दोगे, तो एक मैक्सिमम वैल्यू भी है। तो रेंज आ गई आपके पास कि आप पर शेयर 400 से 498.10 पर शेयर के बीच में कुछ भी दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप प्रॉफिट में हो। तो अब ये देख लो कहां पे भी कहानी सेट होती है वो बाय कर लो आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो होप सो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। Now next question again exam में आया हुआ क्वेश्चन है। कौन सा क्वेश्चन है भाई? नवंबर 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है जी। तो नवंबर 2013 में that is Tiger Limited wants to acquire Leopard Limited, ठीक है जी। तो टी लिमिटेड और एल लिमिटेड मैं कर देता हूं। तो T wants to acquire L Limited, ठीक है। आपको एल लिमिटेड की बैलेंस शीट दे रखी है, देखते हैं भैया बैलेंस शीट में क्या दे रखा है, बहुत सिंपल सी चीज है। तो आपको जो टी एल लिमिटेड की बैलेंस शीट दे रखी है उसमें आपको दे रखा है इक्विटी, रिटेन अर्निंग्स, तो इक्विटी शेयर दस रुपए के हिसाब से, retained earning 12% debentures, creditors and other liabilities, creditors and other liabilities, ठीक है, cash, debtors, inventory, plant and equipment. वाले तो सात लाख, तीन लाख, तीन लाख, सेवन लैक्स, थ्री लैक्स, थ्री लैक्स, और फिर है आपके पास थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है जी। और इधर आपके पास है fifty thousand, seventy thousand, two lakhs, thirteen lakhs. वाले ये आपको चमकती हुई बैलेंस शीट दे रखी है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसके साथ फर्दर इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है कि वन शेयर ऑफ, ठीक है, तो जिसके पास भी दो शेयर्स हैं एल के, उसे एक शेयर मिलेगा टी का और एक शेयर पंद्रह रुपए का माना जाएगा, ठीक है। तो आप टी लिमिटेड हो, आप एल लिमिटेड को टेक ओवर कर रहे हो, तो जिसके पास भी एल लिमिटेड के दो शेयर्स हैं उसे आप अपनी कंपनी का एक शेयर दोगे, ठीक है भैया। और आपकी कंपनी का एक शेयर पंद्रह रुपए का है, सिंपल सी बात है, पंद्रह रुपए का।
External liabilities are expected to be settled at rupees five lakh rupees. तो एक्सटर्नल लायबिलिटीज का मतलब हो गया ये रही, तो क्रेडिटर्स एंड अदर लायबिलिटीज की जो सेटलमेंट हुई है वो 5 लाख। तो इसका मतलब आपने ये लायबिलिटीज टेक ओवर करी हैं और आप इनकी 5 लाख की पेमेंट करोगे। तो इसका मतलब आपने जो लायबिलिटीज टेक ओवर करी हैं वो 5 लाख की हैं, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड की नहीं है। तो ध्यान रखना है ना, आपकी जेब से 5 लाख रुपए जाने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो 12% डिबेंचर है, इस 12% डिबेंचर को आप अपनी कंपनी के 13% डिबेंचर्स इशू कर रहे हो ऑफ द सेम वैल्यू 3 लाख। तो डिबेंचर्स को आप अपनी कंपनी के डिबेंचर्स दोगे 3 लाख के, ठीक है, ये भी एक तरीके की पेमेंट ही है। Debtors and inventories are expected for 2 lakh rupees. तो डेटर्स एंड इन्वेंट्रीज ये 2 लाख रुपए की हो गई, तो 2,70,000 रुपए की है वैसे तो ये, लेकिन आपकी 2 लाख रुपए की रियलाइज हुई है। इसका मतलब आपने ये दोनों चीजें टेक ओवर करी और जब इनसे पैसा आया तो 2 लाख रुपए बस वाले, ठीक है जी। Tiger Limited has decided to operate the business of Leopard Limited as a separate division. आपने इसको सेपरेट डिवीजन की तरह रखना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अपने बिजनेस में मर्ज नहीं कर रहे आप। The division is likely to give cash flows after tax to the extent of 5 lakh rupees per year for 6 years. तो भैया कैश फ्लोज आ गए 6 सालों तक 5 लाख रुपए एवरी ईयर। तो 1 से 6 साल तक, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 1 से 6 साल तक 5 लाख रुपए हर साल। तो ये तो एन्युटी बन गई। तो इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर लगेगा। फिर इसमें लिखा है 6th ईयर के एंड में आपको ये बिजनेस नहीं चाहिए, आप लेपर्ड लिमिटेड बेच दोगे। तो 6th ईयर के एंड में जब आप इसको बेचोगे तो आपको 2 लाख रुपए तब भी आ जाएंगे उसको बेच के। तो 2 लाख रुपए डिस्पोज ऑफ से आ जाएंगे। तो ये भी एक कैश फ्लो है, लेकिन ये हर साल नहीं आ रहा, टर्मिनल ईयर में आ रहा है सिर्फ 2 लाख रुपए, ठीक है जी। कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 16%, तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल इज 16%। तो इसका मतलब 16% के हिसाब से आप प्रेजेंट वैल्यू फाइंड आउट करने वाले हो, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले मैं ये देख लेता हूं आउटफ्लो क्या कहना चाहता है, देखते हैं। तो आउटफ्लो, तो परचेज कंसिडरेशन बेसिकली मैं इसको बोल देता हूं।
तो परचेज कंसिडरेशन अगर मैं कंसिडर करूं, चलो जी, तो सबसे पहले इक्विटी शेयर्स की बात करते हैं। इक्विटी शेयर्स अब दस रुपए के हिसाब से मेरे भाई सेवेंटी थाउजेंड शेयर्स हैं, तो एल के सेवेंटी थाउजेंड शेयर्स हैं, आप दो शेयर पे एक शेयर दोगे तो थर्टी फाइव थाउजेंड शेयर्स इशू करोगे आप, और एक शेयर आपका पंद्रह रुपए का माना जाएगा। तो थर्टी फाइव थाउजेंड इंटू में फिफ्टीन, पंद्रह ते पैंतालीस, पंद्रह पाँच, हाँ पंद्रह ते पैंतालीस, पंद्रह पाँच पचहत्तर, पाँच पच्चीस। फिर भी हम मल्टीप्लाई करके देखेंगे, थर्टी फाइव थाउजेंड इंटू में फिफ्टीन, बिल्कुल सही बात है, फाइव लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उसके बाद ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर्स, इनको आपने थर्टीन परसेंट डिबेंचर्स दे दिए, same value three lakh rupees. फिर creditors and other liabilities five lakh rupees minus आपने debtors and inventory take over किया है, दो लाख रुपए का असेट भी आया आपके पास। अब बचा plant and machine, plant and equipment और कैश। अब क्योंकि इसके बारे में कुछ नहीं लिखा तो मैं लेट एज्यूम कर रहा हूं कि प्लांट एंड इक्विपमेंट मैंने टेक ओवर नहीं किया, तो उसे भूल जाओ। हाँ कैश है फिफ्टी थाउजेंड, अब कैश तो कैश ही होता है, उसको टेक ओवर करने में क्या जाता है यार, फिफ्टी थाउजेंड है, तो मैंने कैश टेक ओवर कर लिया, फिफ्टी थाउजेंड मेरे पास आ गया। तो भैया कैश मेरे पास आ गया है फिफ्टी थाउजेंड। बिल्कुल सही कह रहे हो आप, आप चाहो तो आप ट्रीट कर सकते हो कि कैश भी टेक ओवर नहीं हुआ, कैश भी टेक ओवर नहीं हुआ, आप मान सकते हो, लेकिन इस क्वेश्चन में बेस्ट रहेगा आप मानो कैश टेक ओवर हो गया। ओके जी, तो ये two lakh fifty thousand, fifty thousand, five seventy five, तो टेन सेवेंटी फाइव, ये हो गया भैया आउटफ्लो। तो आपकी जेब से जो नेट जा रहा है, जो नेट जा रहा है, क्योंकि जो आ रहा है वो माइनस कर दिया, जो नेट जा रहा है वो ten lakh seventy five thousand है। अब डिस्काउंटेड कैश फ्लो टेक्निक से आप ये देख लो, इसकी प्रेजेंट वैल्यू निकाल के कि आपका जो इनफ्लो है वो आउटफ्लो से ज्यादा है या कम है, वह अल्लाह कहानी खत्म हो जाएगी। Now statement showing Calculation of discounted cash flow. तो ईयर एक से लेके छः तक और छठा साल, कैश फ्लोज एक से लेके छः तक हर साल पाँच लाख रुपए और सिक्स्थ ईयर में दो लाख रुपए। तो ये तो एन्युटी हो गया और ये सिंगल अमाउंट हो गया। तो एन्युटी की प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर लगेगा और सिंगल अमाउंट की प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर होगा। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल आपको दे रखी है 16%, तो present value factor at the rate 16%, तो वन ओवर वन प्लस आर, तो वन ओवर आपको पता ही है, वो मैं सिखा चुका हूँ, दोबारा दोबारा तो कराऊंगा नहीं, है ना। तो वन डिवाइडेड बाय one point one six, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो छठे साल का सबसे पहली बात तो जो वैल्यू आ रही है दैट इज 0.410। मैं 4 डेसिमल प्लेस तक लेता, लेकिन बुक में इसका आंसर यही दे रखा है तो मैंने यही ले लिया, अदरवाइज मैं 4 डेसिमल प्लेस तक लेता, है ना। और मैं इसको ग्रैंड टोटल दबा दूं, अगर मैं इसको ग्रैंड टोटल प्रेस करूंगा तो 6 सालों का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर का सम आ जाएगा, दैट इज 3.684, 3.684। बुक में दे रखा है इसलिए मैंने ये लिया, वरना मैं लेता 3.6847, 4 डेसिमल प्लेस तक लेता। ठीक है जी, अब प्रोडक्ट निकाल देता हूं फटाफट से इसका। तो 5 लाख इंटू में 3.684, now that would be eighteen lakh forty two thousand, और फिर है 2 लाख इंटू में 0.41, दैट्स 82,000। तो present value of cash inflows that's nineteen lakh twenty four thousand. तो nineteen lakh twenty four thousand आपके पास आ गया आंसर। और आपका आउटफ्लो है टेन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो माइनस इसमें से आउटफ्लो कर लो मेरी जान, क्या दिक्कत है, टेन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड चमका दो, मजा आ गया, मजा आ गया। तो minus ten lakh seventy five thousand that's eight lakh forty nine thousand positive. तो इसको एक तरीके से लेट मैं एनपीवी बोल सकता हूँ। मैंने इनफ्लोज में से आउटफ्लो माइनस करा है तो एनपीवी आ गया eight lakh forty nine thousand positive. और अगर एनपीवी पॉजिटिव आ रहा है तो आपको पता है कि आपको ये चीज बाय करनी है, बाय करनी है, बाय करनी है। तो ले लो, बहुत फायदे का सौदा है, बहुत फायदे का सौदा है, मजा आ रहा है कि भैया आपके बिजनेस की वैल्यू बढ़ रही है, इकोनॉमिक वैल्यू एडिशंस हो रहे हैं वो कैपिटल नेचर के, है ना, कैपिटल नेचर के। तो आप देख रहे हो पेपर में आए हुए क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूं और कितने स्मूथ जा रहे हैं, कितने स्मूथ जा रहे हैं। बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। अब अगर मैं बात करूं तो मेरे पास आता है जो क्वेश्चंस आने वाले हैं उनमें आएगा valuation of shares, equity share.
अब। तो वैल्यूएशन ऑफ इक्विटी शेयर क्या कहता है भैया कि इक्विटी शेयर की वैल्यूएशन कैसे होगी। अब ये इक्विटी शेयर की वैल्यूएशन एक और चैप्टर में कंसीडर की गई है, दैट इज डिविडेंड वाले चैप्टर में, कि भैया वहां पे भी इक्विटी शेयर की वैल्यूएशन है, लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है वो टाइम वैल्यू ऑफ मनी में। ऑब्वियस सी बात है, वैल्यूएशन किसी भी चीज की हो, कॉन्सेप्ट तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी ही होगा। तो एक बार जरा टाइम वैल्यू ऑफ मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कंसिडर करवा देता हूं आपको कि टाइम वैल्यू ऑफ मनी के हिसाब से क्या है शेयर वैल्यूएशन। ओके, और फिर हम देखते हैं कि शेयर वैल्यूएशन यहां पे कैसे यूज हो रही है। वल्ले। लेकिन क्योंकि ये चीज आपके डिविडेंड वाले चैप्टर में भी है, तो ऐसा करते हैं कि एक नई वीडियो बना लेते हैं, क्योंकि फिर ये वीडियो वहां पे भी काम आ जाएगी, यहां पे भी काम आ जाएगी, वल्ले बढ़िया इफेक्ट हो जाएगा। तो मेरा मानना है कि हम लोग इस पे चले जाते हैं, एक नई वीडियो बना लेते हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स पे, और वो बहुत सिंपल सी चीज़ है, फिर उसको मैं डिविडेंड वाले चैप्टर में भी समझा दूंगा आपको, और इस वाले चैप्टर में एक रिवीजन के तौर पे रख दूंगा ताकि आपको बार-बार वो चैप्टर खोलना ना पड़े। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक बार हम समझ लेते हैं, बाकी तो हमें कुछ ओपन करने की जरूरत पड़ती नहीं, नोट्स भी ज़्यादातर है ना भाई वल्ले। तो ऐसा करते हैं कि फिर हम ये नेक्स्ट क्लास में एक बार कंसिडर करते हैं वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, इसमें मैं क्या करने वाला हूँ, टाइम वैल्यू ऑफ मनी में जाएंगे और उसमें परपिचुटी का केस उठा लेंगे। परपिचुटी क्यों? क्योंकि इक्विटी शेयर्स परपिचुअल होते हैं। आप अगर किसी कंपनी का इक्विटी शेयर खरीदते हो तो मेरी जान आपको जो रिटर्न मिलने वाला है वो इन्फिनिटी टाइम्स तक मिलेगा, क्योंकि इक्विटी शेयर की कोई रिडम्पशन होती नहीं है, वाले तो तो इन्फिनिटी टाइम्स तक मिलेगा। तो अगर किसी इक्विटी शेयर की आप वैल्यूएशन करना चाहते हो तो परपिचुटी के कॉन्सेप्ट ध्यान रखो, विदाउट इन्फ्लेशन विद इन्फ्लेशन। अब यहां पे इन्फ्लेशन नहीं होगा, यहां पे ग्रोथ होगी। तो आपको जब मैंने कॉस्ट ऑफ कैपिटल चैप्टर दिया था तब मैंने आपको ग्रोथ मॉडल बताया था जी, जो इन्फ्लेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, और वहां पे मैंने आपको उस चीज का इंपैक्ट समझाया था, है ना, जॉर्डन मॉडल। वही सेम चीज है वैल्यूएशन ऑफ इक्विटी शेयर्स, यहां पे सेम डिट्टो चीज। तो आपको ऐसा लगेगा मैं टाइम वैल्यू ऑफ मनी और कॉस्ट ऑफ कैपिटल का वो जो जॉर्डन मॉडल है उनको मिक्स करके आपको यहाँ पे समझा रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा। लॉजिक मैं already time value of money और कॉस्ट ऑफ कैपिटल में समझा चुका हूं, लेकिन हाँ यहाँ पे एक बहुत अच्छे से तरीके से एक बार हम अगर कर लेते हैं और फिर क्वेश्चंस करते हैं तो हमारी अंडरस्टैंडेबिलिटी में बहुत ज्यादा डिफरेंस आएगा, तो इसलिए हम वो करेंगे जरूर। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल देन बाय बाय।